नमस्कार किसान भाइयों, राजपूत फार्मिंग चैनल में आपका स्वागत है। आज की वीडियो जो है वह पेड़ी गन्ने पे होने वाली है और इसमें हम आपको बताएंगे कि अगर आपने पेड़ी गन्ने को जनवरी में कटवा दिया या फरवरी में कटवा दिया, कटवाने के बाद तुरंत बारिश हो गई और बारिश होने के बाद हमारे जो कल्ले हैं वहाँ पे फंगस जम गया और कल्ले निकलने में बहुत दिक्कत हुई है। और जर्मिनेशन की अगर बात करते हैं तो सिर्फ आपके खेत में 40 परसेंट से 30 परसेंट जर्मिनेशन हुआ है पूरे खेत में। तो ऐसे में आपका दिमाग कुछ अलग सोचने लगता है और आप ये सोचते हैं कि इसमें जो है क्यों ना इसको जोत के दोबारा से गन्ने को हम बुआई करें या हम इसमें ये काम करें जो हमारा जर्मिनेशन अच्छा हो जाए। कुछ तो किसान ऐसे होते हैं कि जब खेत को देखते हैं तो उनका बिल्कुल खून सुलग जाता है, खौल जाता है और वो बिल्कुल खेत को नहीं देखते हैं। तो ऐसे में आज इस वीडियो को आप पूरा अंत तक देखिए, मैं आपको बताऊंगा कि आपको आपके जो किले डीएक्टिवेट हो चुके हैं, निष्क्रिय हो चुके हैं कहा जाए, उनको एक्टिवेट कैसे करना है, आपको किले में जर्मिनेशन कैसे बढ़ानी है, किले कैसे किलों की संख्या बढ़ानी है, तो आज इस वीडियो में मैं दिखाऊंगा। दोस्तों, हमने यहाँ पे अपने एक प्लॉट में मेरे खुद साथ ऐसा हो चुका है कि मैंने जैसे ही गन्ना कटाया उसके बाद तुरंत ही बारिश होने लग गई। बारिश होने से क्या हुआ कि फंगस का अटैक हो गया और फंगस के वजह से हमारा जर्मिनेशन प्रभावित हो गया और 40 से 50 परसेंट जर्मिनेशन पूरे खेत में है। तो इसमें उसको किल्लों को एक्टिवेट करने के लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले एक गोड़ लगा दी। गोड़ लगाने के ठीक 10 से 12 दिन के बाद हमने इसमें पानी छोड़ना है। पानी के बाद आपको जो सबसे पहला काम करना है वह है फर्टिलाइज़र का यूज कैसे करना है अपने खेत में, आपको क्या डालना है जो कि आपकी जर्मिनेशन और आपके कल्ले जो हैं वो एक्टिवेट हो जाएं और अच्छा जर्मिनेशन हो जाए। तो ऐसे में मैं ये प्रयोग कर रहा हूँ, मुझे किसी ने नहीं बताया, मैं अपनी तरफ से ये प्रयोग कर रहा था। मेरी जो है कई लोगों से ये बात हुई, कई ऐसे एजेंट हुए जिनसे बात करी कि भाई मुझे एक्टिवेट करना है किले, तो आप अपना राय दीजिए। ऐसे करके चार छः एजेंट से भी पूछा, बाकी पेस्टिसाइड यानी दुकान पे, दवा की दुकान पे गए, वहाँ भी सलाह मिलाई। तो जो रिज़ल्ट निकला है वो आपके सामने है दोस्तों। मैं यहाँ पे एक थैला न्यू माइक्रो न्यूट्रिएंट्स सागारिका लूँगा। दोस्तों, जो किले हमारे निकल आए हैं उनको न्यूट्रिशन की इस समय बहुत आवश्यकता है। ऐसे में इस सागारिका का बहुत बड़ा रोल होगा। और साथ में हमने यहाँ पे 20 से 25 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यूरिया ले रखी है और साथ में हमने एक बहुत ही अच्छा थाइफोनेट मिथाइल फंगिसाइड का 70 परसेंट वाला यहाँ पे हमने लेना है और लेके हमें तीनों चीज़ों का मिक्सचर देना है और साथ में चौथी चीज़ जो हमें लगानी है इंसेक्टिसाइड, जो कि कीटनाशक है, क्योंकि हमारे जो किल्ले बड़े हो चुके हैं और हम यूरिया लगाएंगे तो हमारे किल्ले जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा नरम हो जाएंगे, बहुत ही मुलायम हो जाएंगे और उनमें जो है गर्मी की वजह से सूड़ियाँ भी बनना शुरू होंगी और कीट का प्रकोप आ सकता है। तो हमने उसको रोकने के लिए इंसेक्टिसाइड कीटनाशक को हमने इसी पानी पे पहले ही लगा देंगे और हम ये सारा मिक्सचर लगाने पे हमें अभी यहाँ पे काम काम करना है। यूरिया के साथ में हमें तीन चीज़ें मिलानी है और इंसेक्टिसाइड को हम स्प्रे के माध्यम से देंगे। कारण ये है कि आप साथ में भी लगा सकते हैं, क्योंकि मैं इसलिए नहीं लगा रहा था कि यूरिया में हम इंसेक्टिसाइड ये एक तरल पदार्थ होता है, इसमें मिलाएंगे तो ये जो है गीली हो जाएगी, तो ऐसे में लगाने में थोड़ी कठिनाई होगी। तो आप चाहें तो मिला के लगा दीजिए। यहाँ पे हम जो है इसको अलग टाइप में लगाएंगे स्प्रे के माध्यम से और इन तीनों को, तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्सर कर लेंगे। मिक्सअप करने के बाद हम पूरे खेत में बिखेर देंगे। बिखेरने के बाद हमारा जो इंजन है वो खेत पे ही लगा हुआ है, चालू है दोस्तों, और बड़े आराम से इसको पूरा खेत हम कम्प्लीटली भर देंगे। इस तरीके से अगर आप देखते हैं मिक्सचर को तो मिक्सचर कुछ इस प्रकार का होगा। इस तरीके से हम मिक्स करेंगे। तो ऐसे करके हमें पूरा मिक्सचर तैयार करना है। तो प्रति एकड़ के हिसाब से यहाँ पे नौ बीघा है टोटल हमारे पास, तो यहाँ पे हमें एक एकड़ के हिसाब से दवा आज हमने बनाई है दोस्तों। इसमें जो है थाइपोनेट मिथाइल को हमने थोड़ा ज़्यादा रखा था तो थोड़ा कम कर लिया। और अगर वहीं पे इंसेक्टिसाइड की बात करते हैं तो इस तरीके से ये बहुत ही अच्छी कंपनी का इंसेक्टिसाइड है। जैसा कि मैं पिछली वीडियो में आपको इंसेक्टिसाइड कीटनाशक के बारे में बता चुका, फार्मूला आपके सामने है, इस प्रकार का फार्मूला है। तो इसी फार्मूले से हम गंभीर के नाम से यहाँ पे काफ़ी फेमस है लगाएंगे। तो मेरे किसान भाइयों, जानकारी आपको कैसी लगी चैनल में कमेंट के माध्यम से बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक करते जाएं। और दोस्तों फिर से मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, नमस्कार।